प्रधानमंत्री narendramodi australia में हैं और हजारों लोगों के बीच उन्होंने संबोधित किया और बड़ा ही जोशीला भाषण दिया। भारत ने क्या-क्या हासिल किया है खास तौर से उनके कार्यकाल में, ये उन्होंने विस्तार से बताया। इस दौरान ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री ने उनको BOSS कह के संबोधित किया। यह पूरा घटनाक्रम, यह पूरा वाकया, यह पूरी सभा ट्रेंड में है, हर कोई इसकी बात कर रहा है। बहुत सारे लोग यह कह रहे हैं कि यह भारत की ताकत का प्रतीक है। दूसरे बहुत सारे वो लोग हैं जो इसका मजाक उड़ा रहे हैं और इसे एक event करार दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि देश में इतनी समस्याओं के बावजूद आप वहाँ हैं और एक event मैनेजमेंट जैसा कर रहे हैं और यह सब प्रायोजित है। शायद ये हमारे ही देश में होता होगा कि हमारा प्रधानमंत्री बाहर जाकर पूरी दुनिया में बात कह रहा है या किसी देश में संबोधित कर रहा है और हम यहाँ पर उस, उनकी आलोचना इस तरह से कर रहे हैं जैसे वो किसी दूसरी पार्टी का प्रतिनिधि बनकर वहाँ गया हो। वो देश के प्रधानमंत्री गए हैं तो 140 करोड़, अ, लोगों के प्र-, प्रतिनिधि बनकर गए हैं, प्रधानमंत्री बनकर गए हैं और अगर उनका सम्मान हो रहा है तो देश का सम्मान हो रहा है। इस पर मजाक उड़ाना और इस पर इस तरह के कमेंट्स करना बड़ा अजीब है, दुर्भाग्यपूर्ण है। कोई ट्विटर पर कह रहा है कि क्वाड का कार्यक्रम तो वहाँ से स्थगित हो गया, मतलब कि जापान में ही संपन्न हो गया, फिर ऑस्ट्रेलिया जाने की ही क्या जरूरत थी। अरे भाई, ऑस्ट्रेलिया से द्विपक्षीय संबंध भी कोई चीज़ है, जरूरी नहीं है कि बहुत सारे देशों का आयोजन हो तभी वहाँ जाएँ। तो अगर दो दिन वहाँ जाने से अगर भारत का कुछ फायदा होता है, हमारे देश का कुछ फायदा होता है, सामरिक मामलों में, डिप्लोमेटिक मामलों में कुछ अच्छा होता है, तो बुराई क्या है। चीन की चुनौती और पूरी दुनिया में बदल रहे समीकरणों के बीच ऑस्ट्रेलिया जैसे बड़े देश, ताकतवर देश के साथ सामंजस्य होना जरूरी है, जाहिर बात है। यह भी है कि ऑस्ट्रेलिया की छवि हमारे दिमाग में अभी तक ये थी कि हमारी टीम, क्रिकेट टीम वहाँ जाती थी और, अ, वहाँ के क्रिकेटर्स और वहाँ के दर्शक स्लेजिंग करते थे, अपमानजनक टिप्पणियाँ करते थे। मंकी गेट आपको याद होगा जब न, अ, हरभजन सिंह पर किस तरह के कमेंट किए गए, वहाँ के एंड्रयू साइमंड, हेडन और बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी जो बड़े ही हल्की भाषा का प्रयोग करते थे। स्लेजिंग तो खैर एक चीज़ है जिसमें वो, अ, बैट्समैन या बॉलर का ध्यान बटाने के लिए आप कुछ भी ब-, बोलते हैं, लेकिन अदरवाइज भी, इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे कमेंट जिससे ऐसा एहसास कराना कि भारत छोटा देश है, भारत के लोग जो है वो बड़े हेय हैं, बड़े हीन हैं वगैरह वगैरह, ये बड़ी आम बात थी और ऑस्ट्रेलिया की छवि हमारी नज़र में ऐसी ही थी। बहुत सारी रेसिज्म की घटनाएँ हुई जिसमें भारत के, अ, पढ़ने गए वहाँ पे स्टूडेंट्स को मारा पीटा गया या उन्हें कुछ भला बुरा कहा गया। तो ऑस्ट्रेलिया की छव-, छवि एक अहंकारी, एक एरोगेंट देश की थी और ऐसे लोगों की थी जो तीसरी दुनिया के देश या भारत जैसे देश को कुछ समझते नहीं थे। वहाँ जाकर अगर हमारे प्रधानमंत्री का इस तरह से सम्मान होता है तो वो देश का सम्मान है, जाहिर बात है। आज मोदी हैं, कोई दूसरे प्रधानमंत्री होंगे कल, वो जाएँगे, उनका सम्मान होगा तो भी उसी दृष्टि से देखा जाना चाहिए।